नवसकार दोस्तों, Only Real Stories में आपका स्वागत है जो आदिवासी होता है। उसकी जमीन उसका जिना ना सिफ जमीन शीनी गई लेकिन दस लोग का कथी भी गए उसके साथ साथ छे लोग हस्पिताल में उसका ने पहले भी कहा है। अब मैं उन परिवारों से मिलने आए हूँ। यह कोई अपराद तो नहीं है। जो पीड़ित हैं उनसे मिलना एक नेता का धर्म होता है। अपराद नहीं है। तो मैंने कोई अपराद नहीं किया। मैं जमानत बिल्कुर नहीं भरो। मैं एक पैसा नहीं भरो। यह सपश्ट है मैंने कहा सुभे आए मैं पीड़े तो से मिलने के लिए मैंने सुभे भी का कि अगर सोन बादर में 144 था रहा है मैं उसका उलंगधन नहीं कर दो जने आएंगे मुझे ले जाईए उनके पास किसी भी तरह से मुझे मिलवा लिए फिर भी उन्होंने यह सब पिछले साथ धंटों से सबसे पहले तो मुझे यह नहीं बताया कि इस लिए था और बता दिया तो मैंस पश्ट हुआ उन परिवारों के सवरस्चों से मिलने के बिना मैं यहां से ज़िए आदे घंटे पहले मिर्जापूर के डियम साब और मेस्पी साब यहां आए उन्हो गधिया, और मैं जाऊँगी, मुझे कोई एसी की ज़रत भीजा, मैं उन परिवारों से पितनि के बिना इहlen से गिलूँगी, बाकी आपको दे चेल में डालना ए, जेल मिना जिकरना है, मैं तयार हूँ, कछ भी करना हूँ, क्योंकि मैंने कोई अप्रागद में जितनु कि यह जानना चाहेंगे कि मुख्यमंत्री योगी आरूप लगा रहे हैं कि तारी चीजों के पीछे कही न कहीं कॉंगर्स का अच्छा सरकार किसकी है सरकार किसकी है सरकार कि सरकार योगी जी की सरकार है कि जवाला नेरू की सरकार है जिम्मेदारी बुख्यमंत्री जी की है जंता की सुरक्षा जो अराजकता फैली है इस प्रदेश में जो आफ रोज रोज देख रहे हैं आफ रोज रोज मीडिया वाले हैं आफ रोज रोज ल प्रशासन आपके लाइट नहीं है, तो आपको नहीं लगता है कि उसका जिम्मेदारी को इंतजाम करें, आपके रहने का इंतजाम करें, तो किस तरीके का इंतजाम किया यहां पर आपके इंतजाम किया है? मेरे रहने के इंतजाम की कोई जरूरत नहीं है, मैं बिल्कुल ठीक हूं, चाहे लाइट है, नहीं है, इसी है, नहीं है, सब्बगवास, मेरा इंतजाम नहीं करना है, बलकि मैंने सुबह भी कहा, अगर इतना इंतजाम उस गाउं में कर ले थे, जब गाउवाले आपको तीन अब आपने कोई इंतजाम नहीं किया, अब सारा ये सब इंतजाम करने का क्या फाइदा है, और उसके उपर में का मुझे इंतजाम की कोई जरूरती नहीं है, पुर्देश सरकार तो करें कि लाइनाडर पुर्देश में तो सही रुटीक है, अब परिशायद उनको बाहर आ इंतजाम करने चाहिए अपने हर से इंतजार देखना चाहिए कि क्या हो रहा है, और न्यूज को पढ़ने थे, किस गुद्गुदे में जी रहे हैं, आप सब को मालूम है कि क्या स्थितियत लुदीश की, प्रिंका जी अभी एक दिन पहले आपने कहा था कि हमारी सुरक्ष प्रिंका वे उस्ता को कम कर दिया है, अभी एक दिल तखले आपने देख लेया है, क्योंकि पिछली बार में यहाँ इन 22 गाड़ी थी मेरे साहिए, इसका क्या मतलब है, किसको जरूरत है इन 22 गाड़ी हो बिल्कुल जरूरत नहीं है, ट्राफिक को रोपने की ज़ना है, औ चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें